अब आप अपना focus retention कैसे बढ़ा सकते हो, well move to the third step, this is a technique called pomodoro technique in which you can use during learning, यह technique क्या करेगी कि आपके focusing retention को बढ़ाएगी, अगर आप कोई skills सीख रहे हो तो, see हमारा जो mind होता है, वो एक time पे बहुत सारी information को collect नहीं कर सकता, जैसे जानने लग जाती है road पे, हमारा mind मी jam हो जाता है हमारा जो concentration है, वो यू कर उपर काम करता है, इसका मतलब क्या है, कि अगर हम कोई कीज पढ़ने बैठते हैं, या कोई skills सीखने बैठते हैं, तो हमारा जो concentration power है, वो शुरू में और अंत में ज्यादा तो रहता है, किसी भी learning period में, पर बीच में क्या होता है, कि हम अपना concentration lose कर कर लेते हैं, जब हम कोई movie देखते हैं, तो शुरू का और end का तो हमें याद रहेगा, पर बीच का हम भूलना शुरू कर लेते हैं, तो बहतर यही रहेगा हमारे लिए, कि जितना time frame हमारा कम रहे, उतना अच्छा रहेगा, और इसके लिए या तो 45 minutes का jam session कर सकते हो, या पो